हेलो गाइस, मैं रश्मि हाजिर हुई एक नई रेसिपी के साथ। तो प्याज की पकौड़ियाँ तो सभी बना के खाते हैं, तो क्या कभी आपने चटपटी प्याज की पकौड़ियाँ बनाई हैं? तो आज हम बनाएंगे चटपटी प्याज की पकौड़ियाँ। तो उसके लिए आपको पूरी वीडियो देखनी पड़ेगी और बने रहना होगा khana khazana by Rashmi के साथ। एक छोटी कटोरी बेसन जिसे मैंने पानी में डाल के अच्छी तरीके से भिगा दिया था और ये अच्छी तरीके से फूल गया था। फिर मैंने तीन प्याज लंबी लंबी कट करके इसमें ऐड कर दिया। लहसुन, अदरक और काली मिर्च का पेस्ट डाल दिया है और एक बड़ी हरी मिर्च जिसे मैंने अच्छी तरीके से खून के डाल दिया है। एक चम्मच धनिया पाउडर, होममेड गरम मसाला एक चम्मच, थोड़ा सा सब्जी मसाला डालेंगे और आधा चम्मच खटाई पाउडर डालेंगे। फिर ऐड करेंगे नमक स्वाद अनुसार और फिर इन सबको अच्छी तरीके से मिला लेंगे। अगर आपको बेसन कम मात्रा में लगता है तो बाद में इसमें ऐड कर सकते हैं और उस बेसन में आप थोड़ा सा इनो डाल देंगे तो रखने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो मैंने इसे अच्छी तरीके से मिला लिया है। अब हम इसकी बनाएंगे पकौड़ी और तेल में तलेंगे। तो तेल को मैंने गैस पे चढ़ा दिया था जिससे तेल अच्छी तरीके से गर्म हो गया है। तो मैंने इसको छोटे-छोटे टुकड़ों में करके हाथ से ही डाल दिया है, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं। तो हम इसी तरीके से पकौड़ियाँ कढ़ाई में डाल देंगे और जब नीचे के साइड अच्छी तरीके से पक जाएगी तब हम इसे कलछी की मदद से पलट देंगे। तो गैस की फ्लेम को हमें मीडियम रखना है क्योंकि मीडियम फ्लेम पे पकौड़ियाँ अच्छी तरीके से तलती हैं और साथ ही क्रिस्पी भी होती हैं। तो पकौड़ियों को अच्छी तरीके से मीडियम फ्लेम पे तल लेना है। तो कभी-कभी बारिश वगैरह होने लगती है और हमारा प्याज का पकौड़ियाँ खाने का मन करता है, तो ये जो मैंने बेसन फुला के रखा था इसे ज़्यादा फेंटना भी नहीं पड़ता है। बट आपके पास अगर टाइम नहीं है तो आप उसमें थोड़ा सा इनो ऐड करिए, आपका बेसन काफ़ी अच्छी तरीके से फूल जाएगा बहुत ही कम टाइम में और आपकी पकौड़ियाँ बहुत जल्दी तैयार हो जाएंगी। तो जैसा कि आप देख सकते हैं जो प्याज की पकौड़ियाँ हैं वो काफ़ी अच्छी तरीके से तल गई हैं और काफ़ी परफेक्ट सा कलर आ गया है। अब हम इसे कलछी की मदद से तेल से बाहर कर लेंगे और इसे हम चाय के साथ गर्मा गर्म खाएंगे तो काफ़ी टेस्टी लगेगी। और आप ये रेसिपी अपने फैमिली वालों को बनाइए और खिलाइए और एंजॉय कीजिए और क्रिस्पी चटपटी पकौड़ियाँ प्याज की खुद भी खाइए। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। और ये चटपटी रेसिपी पसंद आए तो कमेंट ज़रूर से ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।